Welcome Students, RBSC Online Classes की आपकी अपनी पाटशाला में स्वागत है आप सब का, हम पढ़ रहे थे History का तीसरा चैप्टर, अंग्रेजी सामराज्य के साथ प्रतिकार और संगर्ज, जिसमें भारत की आजादी तक के सारे जो भी मुवमेंट्स हुए, वो हमने डिसकस किये और उसके बाद म किसान अंडुलन में हमने पहले पड़ा था, बिजावलिया किसान आंदुलन और उसके बाद में आज हम शुरू कर रहे हैं सीकर किसान अंदुलन, ये जो आंदुलन है, ये बोहत ही इंट्रस्टिंग इसकी स्टोरी है, आप अगर इस स्टोरी लाइन को इंट्रस्ट लेकर पड़ेंगे, तो आपको बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा, इसमें जो गटनाए हुई, वो क्रमबद तरीके से नहीं हुई, क्रमबद का मतलब यह नहीं कि हार गटनाए एक दूसर किया जा सकता है, साथ ही इस आंदोलन के बारे में एक बहुत ही याद रखने लाइक बात यह है, कि इस आंदोलन की गूजद लंडन तक सुनाई दी थी, यह राजस्थान का ऐसा आंदोलन था, पूरे भारत में इसके बारे में बाते हुई, और लंडन में भी इसके बारे म में बात की गई थी तो आईए पढ़ते हैं सीकर किसान आंदोलन के बारे में 1922 में ये आंदोलन शुरू हुआ तब जब कल्यान सिंग वहां के नए राव राजा बने थे देखे एक बात मैं आपको पहले ही जो है बताऊं जिस तरह से बिजॉलिया जो था वो मेवाड का एक उस तरह सीकर जो है वो जैपूर रियासत का एक ठिकाना है हमने देखा था कि रियासतें बड़ी-बड़ी रियासते होती थी उनको अलग-अलग ठिकानों में जो है डिवाइड कर दिया जाता था तो जैसे मेवाड में जो है वो ठिकानेदार कहलाते थे ठीक वैसे ही यहां पर और इन सब चीजों पर जो है बहुत खर्चा हुआ है और दूसरा नए राजा बने तो उसके उत्साव पर भी खर्चा हुआ यह कहकर उन्होंने 1922 में 25 से 50 प्रतिशक तक की वर्दी कर दी थी करों में यह कहकर कि यह सिर्फ एक साल के लिए है अभी इस साल खर्चा बहुत हो गया इसलिए लेकिन हुआ यह कि अगले साल यानी 1923 में भी यह वर्दी जैसा कि प्रॉमिस किया गया था वाइदा किया गया यह वर्दी वापस नहीं ली गई इससे जनता जनता में जो है रोश उत्पन हो गया और राम नारायन चौधरी के नेत्रतु में यह आंदोलन हो गया यह आंदोलन जो है इतना तीवर और इतना बड़े पहमाने पर था कि इसकी गूज लंदन तक सुनाई ती लंदन में एक अकबार निकलता है डेली हेराल के नाम से डेली हेराल के नाम से जो अकबार निकलता है वहां पर इसके बारे में लेख लिखे गए थे और 1925 म वहां की जो लोकसभा है वहां पर एक सदसे थे पैथिक लॉरेंस जो कि लेबर पार्टी के सदसे थे उन्हों ने इस मामले को वहां उठाया और उसी समय उसी के आसपास जो है 1931 में राजास्थान जाठ शेत्रिय सभा की स्थापना हुई तो आप सूचिए लंडन में अकबारों में इसके बारे में लिखा जा रहा है वहां के house of commons के सदस से इस मुद्दे को उठा रहे हैं बड़ी सभाएं बन रही है तो फिर क्या होता है कि महराजा पर इसका दबाव बनता है अब साथ ही साथ एक घटना और घटती है कि यह जो जाट शेत्रिय सभाती इसके म पंचमी के दिन जो है एक बड़ा हम महायग्य कराएंगे देखे जब बात धर्म के आती है तो धर्म के प्रतियास्था सभी लोग दिखाते हैं और यहां भी ज्यादा तर धाकर जाती कि किसान ही थे तो इन्होंने कहा कि हम जाटों का क्यूंकि जाट बाहुले है तो इन्हो दिखेंबराज शर्मा थे और इसके जो यजमान होते है दिखे जब यगय होता है तो एक तो वो जो एक रिएक करवाते हैं वो होते हैं और एक वो होते हैं अग्न click a lot इन देते हैं वो थे यजमान इसके and coke अब यह सोचा गया कि जब इतना बड़ा यग्य करवाया है पंजाब, हरियाना, उत्तरप्रदेश, मद्यप्रदेश तक से लोग इस यग्य को जो है इसके आयोजन में पहुंचे थे तो उन्होंने कहा कि आखरी दिन कुमर हुकम सिंग को हाथी पर बैठा कर जुलूस निकाल कि हम उनको दिखाएंगे शक्ति प्रदर्शन इस तरह से करेंगे बिल्कुल अहिंसात्मक तरीके से लेकिन जो उस समय वहां के राव राजा थे उन्होंने उनको ऐसा लगा कि यह इस तरह से हाथी पर बैठना और यह सब तो हमारे विशेशादिकार है यह सब तो जो ठिका क्यारे में बाद तो की नहीं उन्होंने उस जूलूश से पहली रात को हाथी कोरिवा लिया लेकिन किसानों के नेटा थे छोटू राम उन्होंने डै Algun महरा जैपूर जो महराज वह उनको तार किया ठीलीग्राम किया और आप उपलब्द कराया उस सारे जुलूश की विवस कि और तीन लाख लोगों का वो जुलूस निकला था कहा जाता है कि ये बीसवी सदी का राजपुताने का सबसे बड़ा महायग्य हुआ था तो इस तरह ये जो है सीकर किसान अंदुलन का पहला चरन था जब महराज को भी जब ठिकानेदार को भी सब को भी लोकों की जो वास् 1922 when new landlord Kalyan Singh increased all the taxation from 25% to 50% but with a promise that next year it will be decreased by itself because this year processions took place and it extended all the expenditure of the state but in 1923 it was not taking back as the as he promised so he turned back from his promise and in the leadership of Ram Narayan Chaudhuri the movement started and the echo of this movement was listen till London in a newspaper named the daily herald articles was written about this movement and a member of house of commons named pathic lawrence and he was a member of labor party and in 1925 he raised his voice against Maharaja and against the landlord in 1931 Rajasthan Jat regional organization was organized and it make it made a more pressure on Maharaja and even on landlord on 18th January 1924 Thakur 1934 Thakur Deshraj Singh Pathena thought of a plan to organize a yajna named Jat Prajapati Mahayajna on the day of Basanth Panjmi and Pandit Khemaraj Sharma was appointed as the supervisor Kumar Hukum Singh who was considered as the as the main as in the main role of this yajna he they thought of a plan to make a procession and procession on elephant but the landlord consider it as his insert because it was a special right to the king and the landlords to sit on elephant so the elephant was stolen first night of the procession and the leader named Choturam informed Maharaja by telegram and Maharaja himself ordered the landlord to arrange all the procession arrangements so landlord gave a landlord gave an elephant by himself and the procession took place it was a procession of approximately 3 lakh people and it is considered as the biggest yajna of Rajputana in 20th century . So this should look at the extrude nit because of the other错 that it was because of the others and which during this struggle of the country the whole country it was sliced because of the struggle of the shourish people. So she had got two people he had erschoshi people and she had sex people wanted to raise people in the front of the university . So she had sex people with the struggling people which they had sex people with the society they just嗓 enough that they had sex people and often they had sex people with the festival that they would have sex people with the family and even if they were sex people with the तो ठाकुर मान सिंग एक बार किसी चोटे से गाउं में गए थे वहां पर उन्होंने महिलाओं के साथ बहुत दुर्वेवार किया और यह जो बात है वहां की महिलाओं को बिल्कुल नहीं जची और इसके विरोध में 25 अपरेल 1934 को कटराथल गाउं में महिला सम्मेलन आयोजित किया गया श्रीमतिक किसोरी देवी की अद्धिक्षता में इसके साथ साथ इसमें और भी बहुत सी महिलाओं ने भाग लिया जिनमें बहुत ऐसी महिलाओं भी थी जो पूरे राज्य स्तर पर अपने कारियों के लिए पहचानी जाती थी फूला देव उत्तमादेवी उम्मादेवी तो आप ये दो-तीन नाम और लर्ण कर सकते न्याग्म सक्ट मोह था जो महिला संहीलन yeah OUT पर इतना इसका देवाव शियोड के धाकरमन सिंह को जो हैं ुसके बाद के साथ नोने दुरुवयवार इंगान। उन्हें से माफी fundamentally पड़ी थी ठीक है उसके बाद में तीसरी गटना और जो आखरी निर्णाय गटना जिसको गह सकते हैं वो ये हुई कि उसके ठीक एक साल बाद महिला सम्मेलन के ठीक एक साल बाद 25 अप्राइल 1935 को एक और गाउं है कूदन गाउं वहाँ पर सबसे पहले ये जो कर बड़े वे थे और इन वालों में भी जोश आ गया उन्होंने भी जो है टेक्स देने से मना कर दिया इस बात पर गुसा होकर जो भी वहां सरकारी अधिकारी गए थे उन्होंने गोली बारी शुरू कर दी और चेत राम, टीकुराम, आशाराम, तुल्चाराम नाम के चार जो है किसान शहीद हो गय गया था, एक बार फिर से इस आंदोलन की गूंज लंदन तक सुनाई दी, ब्रिटिश पार्लियमेंट में फिर से इसके बारे में बात हुई, तो हमने देखा कि अकबार में लिखा गया, पार्लियमेंट के सदस्यों ने उठाया, इस से जदा दबाव तो क्या ही पढ़ सकत अंदोलन की अंदोलन की समाकी हो गई, यह अंदोलन जो ह। वह किसानों की सारी मांगों की मान लेने की शर्थ पर खतम हुआ था, तो बहुत सफल महत था था यह आंदोलन that region came together and a women conference was took place on 25th of April 1934 in the village Katrathal in the leadership of Mrs. Kishori Devi most other ladies were also included like Uttama Devi Uma Devi you can learn more two or three names and this conference was as huge that at least at Thakur Man Singh Man Singh had to agreed with his mistake and had to and had to go with the conference and he he had to apologize with the ladies he misbehaved earlier okay and the third and most important event was also took place on 25th of April but after the after the upcoming year 1935 in Kudan village that older lady named Dhappi radi refused to pay tax and seeing this that an older lady is refusing and she is protesting all the villagers they also refused to pay tax and a firing took place by the revenue officials and Chet Ram, Tiku Ram, Asha Ram and Tulsa Ram four peasants were killed in this firing and 70 175 were arrested again it it was raised in the British Parliament and in the pressure of British Parliament Maharaja had to agree with all the demands of the peasants in the end of 1935 and with this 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 movement ended up very successful evently uh...to this tarah say is uh...andolan ka anthua or body safalta ke saath anthua a...a...好吧 लगबग सभी किसान अंदोलनों में एक ही है कि बहुत ज़्यादा एक तो कर तो थे ही और उपर से उनसे बेगार और करवाई जाती थी बेगार का मतलब होता है उनको पैसे नहीं दिया जाना या जबरदस्ती उनसे मेहनत का श्रम का काम करवाई जाना तो बहुत ज़्यादा कर और बेगार यह दोनों मिलके किसानों में फिर गुसा बढ़ता गया कोई कब तक सहन करेगा तो इस वज़य से किसानों में बहुत जादा गुसा बढ़ गया फिर अगर उनको कोई एक बार थोड़ी सी भी लीडर्शिप मिल जाती है किसी का अच्छा नेतरतों मिल जाता है यह जो है पूरे अंदोलन में उन्धो प्रक्रिया उन्धोलन शुरू हो जाती है तो यह हुआ अप्रैl 1922 में अंदोलन शुरू रधूंन शल्मपेन ने नोरण camera की नेतरतों में नेनोरह जो् worldwide तो में पीस और राजस्तान सेवासंग करें सदसे ते बीन और यह थी सानुन यानि 2 अप्रेल 1923 को डाबी गाहों की घटना हुई वहां पर पुलिस अधिक्षक इक्राम हुसेन द्वारा उस समय चुंकि लोगों ने टेक्स देने से मना कर दिया तो उन्होंने गोली बारी की और दो जने नानक भील और देविलाल गुर्जर वहां शहीद हुए नानक भी और देविलाल गुर्जर जिसमें नानक भील की जो है आपने कहानिया पहले भी पढ़ रखी है ठीक है लेकिन बहुत ही दुरभाग्यपून तरीके से हुआ ये कि जिस राजस्तान सेवासंग के नेतरतों में ये आंदोलन शुरू हुआ उस राजस्तान सेवासंग में आप चुछ ही आंदोलन भी समाप्त हो गया आपू बहुत हो गया आपू बरार पीसंट मूँट टीकाना वंडि रियास्त अवाज़ कोथे एंदखन फोर्स लेबर व्स के ंटिए स्मावर् के उद्विक्ताण सेवासंग के आपरेल 1922 भी एंडट्र बहुत है आप्रेश्तां स प्योट प्योट अपरल 1923 इंब विलिज विल एंब ओर्स्पंध प्योर्बाना विले तो इस पारी नानक्वी बील एंब वुर्ज वस्किल्ड यू वाइन विल्ड फिर्ट वट इंब वोर्ड़ इंठ इन्यू थे दो फृतल विल्स्ट इंट विल्ड़ज इंडेु इंडि इस ओन इकांडिक्शन, थो एक चोटी से कहानी है। लुब को अटोषी मेवाड के क Croatiaان Comp Sad instant island को쳤ंभी लुफ का सब्सक्राइब कोुछाद काहा धित्युछिसान है। पहला आंदोलन वही था और उसी को देखकर बाकी आंदोलनों को भी प्रेड़ना मिली थी तो 1921 में यह आरम हुआ था और रीजन इसका भी वही था बहुत ज्यादा कर थे बेगार करा ही जाती थी और इसके जो नेता थे वो राजस्थान सेवा संके सभी प्रमुग नेता उन किसान विरोध करते रहे और दो साल के बाद महां के जो ठाकुर थे ठाकुर रावत अनूप सिंग वह और किसानों के बीच में समझोता हो गया मतलब यह पहली बार ऐसा लगने लगा कि बहुत आराम से एक किसान आंदोलन सफर होने जा रहा है लेकिन ऐसा हो नहीं सकता था क्यों कि मेवार सरकार यानि कि जो राजे सरकार थी और वहां जो रेजिडेंट था रेजिडेंट को नता है अंग्रेजों की तरफ से हर रियासत में एक अपना प्रतिलिती नियुक्त किया जाता था जो यह देखता था कि वह कहीं हमारे खिलाफ बगावत तो नहीं कर रहे हैं यह हमें प्रॉपर ट्रेक सेशन दे रहे हैं कि नहीं दे रहे तो वह सब संभालने के लिए जो अधिकारी नियुक्त किया जाता था वह रेजिडेंट कहलाता था तो मेवार सरकार और रेजिडेंट दोनों को ही यह समझोता जो जनता और ठाकुर रावत अनूप सिंग के बीच में हुआ यह पसंद नहीं आया और उन्होंने क्या का इसे बॉल्शेविक कहा बॉल्शेविक क्या है देखे कई बार शब्दों में हम कंफ्यूज हो जाते हैं दर असल रूस में 1917 में एक समझोत हुआ था बॉल्शेविक समझा मज़ार आए प drinks को सर्वार वरी से बार यहां॥ा वड़िक में यह तो जना कर यहीं समझा कि थैस को सफॉगिक समझा और अदिकार होता है कि यह मेंशन करना इसलिए जरूर है कि कई बार कुश्यन भी आगा जाता है कि केकिन किसानांदोलन को बोल्शेwिक समझोता का गया या फिर यह क्या का जा सकता है कि Jestr जो वहाँ आं के राजा थे उन्होंने क्या नाम इ thermal ए C seven theosta असलियंने इसका नतीज़ा क्या निकला कि थाकूर्रावत अनूप सिंग्ग को नजर बंद एंगिया जहां ते आपने घर में और ठीक अने पर मुंसरमात मद्धादी गया प्र combos का brut का मतलब अवहां से ठाकुर से अपना अधिकारी नियुक्त कर दिया जाता है जमीदार नने अपना अधिकारी नियुक्त करते कर दियाा सिर्फ ओफिशिल उसको कहता है मूनसरमाट ठीक अब क्या किया से लिए सब्सक्राइब और पॉलाया किसानों को कि आईए बैठिए बात करते हैं तो गोविंधु पूरा में सब्सक्राइब की गी लेकिन बजाए उनसे बात करने के और इस तरह से कोई भी सोच समझ कर कारे करने के वहां उस सभा में 600 से ज्यादा किसान इखटे हुए थे और वहां पर उन्होंने गोली बारी शुरू करवा दी और यहां रूपा जी और करपा जी धाकर जो है वो शहीद हो गए और 500 से इसको उन्हें गिरफतार कर लिया गया और यह आंदोलन धीरे-धीरे समाप्त हो गया इस प्रकार दो 1921 में शुरू अगने के बाद 1923 था के ने दो ही साल यह आंदोलन चल पाया लेकिन जिस प्रकार से इस आंदोलन में घटनाए हुए उससे यह आंदोलन बहत ही बेगू पीस and movement बेगू is situated in Chittaurgarh under the Mewaar Riyasat and it was purely inspired by the Bijawliya movement. Again the reason behind this movement was extra taxation, the forced labour means Begaar. In 1921 this movement started and the leaders were out of Rajasthan Service Association named Pathik as we know and Ram Narayan Chaudhari and Mani Kelal Verma, all they handled this movement. A conference was held at Bhairaankund Menal and their Pathik handed over the leadership of this movement to Ram Narayan Chaudhari. After two years of the movement, when the movement gone up for two years, agreement took place between the subjects of the Tikana and the Thakur Rawat Anoop Singh and the agreement was that extra taxation, or extra lag bags were called off. But both the king and residents were not happy with this agreement and they called it Bolshevik. Bolshevik is an agreement which took place in Russia or you can say Soviet sang. And after the consequences was that Thakur Anoop Singh was house arrested and Munsarmath was there to handle all the revenue work, then a trench commission was organized and trench commission and Lala Amrit Lal called a conference there in Govindpura. Over 600 peasants were there to join the conference. But besides being conversation, they ordered for firing and Rupa ji and Krapa ji Dhakar was killed in this firing and plus 500 peasants were arrested. There was a misbehaved happened with all the ladies of that place. Then Pathik came there and started handling the movement secretly. But on 10th April 1923, Pathik was arrested and gradually the movement ended up. So, this way, we can see that these animals were very strong and very strong. But the animals were not able to get the animals in the field, but the animals were not able to get the animals. नहीं मिल पाया था और आब हम पढ़ते हैं आख्री जो आपके कोर्स में लिए और में पर निमुच न किसान किसान और न पर रवय मत हैं यहां जो किसा में न इसी दोमाएं, यह कंद आपके कारण ठर्दन की लना थनका थोड़ इक गश्याम थो चिक हैं हलांकि यह समस्या यहां भी थी लेकिन यहां वो समस्या यह ऐसा कह सकते है कि ततकाली इंकारण जो है वो निकल के कुछ और आये थे पहले तो क्या हुआ था कि अलवर में जो राज्य था उसमें सूरों को मारने पर प्रतिबंद था सूर जो होते थे वो बहुत तेजी से दोड़ते थे और संख्या में भी बहुत जादा होते थे तो जब खेतों से वो दोड़ते निकलते तो फसलों को बरबाद कर देते थे और किसान बहुत परिशान थे, मारने पर राज्य की तरफ से प्रतिबंद है तो मार भी नहीं सकते थे, तो ऐसे में किसानों ने फिर 1921 में आंदोलन किया इस बात की विरोध में, और फिर बाद में उनको इजासत मिल गई, तो इससे ही किसानों को समझ में आ गया कि अगर हम इस परकार शान्ति पूर वक्त एक होकर विरोध करते हैं, तो हमारी बाते मान ली जाती है, तो यह जो है, शुरुआती, उनको पता चला, कि शुरुआत में किस परकार से आंदोलन को किया जाए, यह यह कह सते हैं कि पहला स्टैप था आंदोलन का, फिर बाद में 1922 में ती तो इस प्रकार कुछ सालों के बाद बूमी बंदुबस्त किया गया और 1923 से जो नहीं कर विवस्थाथि वह लागू की गई या जो नहीं दरे थी लेकिन उनमें एक बात हुई देखें 1922 से पहले क्या होता था जो ब्रामन थे और राजपूत थे उनको करो में रियायत दी गए थी यह उनका विशेशादिकार था कि वह ब्रामन है वह राजपूत है इसलिए उनको कम कर देना होगा या फिर उनको कुछ जो है राज्य की तर लगशादी के राजपूत है थी और फह रूका सेड़ फिर वह ब्रोद के पाइब प्रेंद बाइब स्थी आध दो और भोफ जबारा था हिसलिए ऐखेंग पांसूर और गाजकी दोंग 的tuनारีकार न कि दो ब्रूल गाओं के इनको 3-2 पंशोर यहां पर राजपूतों की संख्या बहुत ज्यादा थी तो इन दोनों गाओं की जो किसान थे उन्होंने मिलकर अलवर राज्य का जो रेजिडेंट था ठीके ना जैसा मैंने का है रेजिडेंट कौन होता है जो अंग्रेजों की तरफ से वहां न्यूक्त किया वा रहता है तो जो जो अलवर के जो शाच्थ थे जैदेव सिंह थे उनको बहुत गुसा आया इस बाद पर देखे इस बार ये अंग्रेजों की तरफ से हुआ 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 वा कोई भी उसलिया का दमन नहीं कह सकते इस बार जैदेव सिंह जो वहां का इस्था जwireब का ता उसको बहुत इनापती था उसको भेजा और उसने वहाँ पर गोली बारी का आदेश दे दिया और इस गोली बारी में 156 किसान शहीद हुए और 600 घायल हुए इतना ही नहीं बलकि किसानों के घर जला दिये गए औरतों से बदसुलू की की गई बच्चों और बुजर्गों तक को नहीं बख गांदी जी ने उस अकबार में इसको दोहरी डायर शाही की संग्या दी दोहरी डायर शाही यानि एक डायर आया था और उसने जलिया वाला बाग में हत्या कांट किया यहां यह चजु सिंग डायर बनके आया जनरल डायर के रूप में और सिर्फ गोली बारी नहीं की घर ज बस कहते हैं, बहुत जादा दुखदाई है, बहुत जादा जो horrible होता है, उसको कहते हैं, तो ये इसमें से question important बनता है, कि गांधी जी ने किस अकबार में जो है, दोरी डायर शाही कहा था, नीमूचना को, या किस किसान आंदोलन को दोरी डायर शाही संग्या दी थी, या फिर जो है यंग इंडिय अकबार में नीमूचना की जो गटना होई थी, उसको क्या काहा था, इस तरह से किसी भी तरह से गुमा के कुछन बोचा सकता है, गांधी जी ने यंग इंडिया नाम ऑने, नीमूचना में यह जो गोली बाली होई थी, उसको दोहरी डायर शाही की संग there and all the pigs used to ruin the crop of the peasants and peasants protested against it and after the protest after the non-violent protest the permission to kill pigs was granted to them then in 1922 third land settlement was applied there and all the revenue reforms were applied in 1923 specific things about this settlement was the privileges was which were earlierly given to Rajputs and Brahmins were abolished so obviously the protest will took place after that so peasants of Banu's Bansur and Ghazi Katana complained to resident of the Alwar state but the king of Alwar Jayadev Singh got angry with it and when on 14th of May 1925 a conference was there in Nimuchna he sent commander Chajju Singh there and he ordered for firing and gunshot and in this firing 156 peasants were killed and approximately 600 peasants were injured not not only this their houses were put on fire and ladies were misbehaved and they didn't even consider children and old age people in a newspaper the Riyasat it was compared to Jaliyawala Bagh event and the most important thing that Gandhiji in a newspaper called it double diarism double diarism is is called the event of Nemuchna and Gandhiji even called it more horrible than Jaliyawala Bagh masyarak it is really was very horrible and more and more horrible than Jaliyawala Bagh masyarak and and Gandhiji called it double diarism so he was called it double diarism so he was the last topic here he was the guy who was off when one that says to me who is your friend of Malija Тогда in India when it was the first time who is him pulled off when he killed on the médias the virtually the Ma also of chapter 11 but not particularly he was looking at the-trag Dominic by Gaga Ananda. The first time I saw that Mbika was 50-amer in 1927 from August plais吾 पूरे भारत के लिए जो देशी रियासते थी उनके परिप्रेक्षी में स्थापिट की गई थी इसकी स्थापना बंबई में हुई थी और इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो थे दीवान बहादूर राम चंद्र राव और इसके उपाध्यक्ष बनाए गए थे विजय सिंग पथे और राजस्थान की दरफ से है जिसको कैसे थे प्रांती है सची वो थे राम नारायन चौद्री ये जो देशी राजी लोग परिशत थी इसमें राजस्थान से साथ सदस्यों ने भाग लिया था ये तो आपको फैक्ट से आद करने हैं एक प्रजा मंडल की स्थापना क्यों करी इसके उडेश थे एक तो पहला थो नागरिक अधिकार होते हैं जैसे वोट देनाएन उतत्रदाइश्चन को चाहिए होताया नागरिकों या साशन से हम किस तरह से बात कर सेगे या ऐसा कोई परतनिति नियुक्त किया जाए जो हमारी बात को सुने इस तरह की कई लुकि जागड प्रलक्र वागाद करना कि उसमें पता नहीं था कि उनिधिकार भी हो सकते कि उन्हें को जागरत करना और सबसे महतों पूंज भी धारो टिसफिया क्ष्ञ में जो देश में चल रहा था उसमें सही होर जागरड दिखाई. बहुत कम दिखाई दे रही थी. All India People's Indigenous Council was organized in 1927 on 16th to 18th December. The Praja Mundal Movement is considered to be started from here. It was organized in Bombay and the first president was Diwan Bahadur Ramachandra Rao. Vice President was Vijay Singh Pathik and the regional Secretary was Ram Narayan Chaudhary. Seven members from Rajasthan attended this session and the Praja Mundal Movement was considered the biggest movement in Rajasthan in the point of view of political things. The purpose to organize this movement was first demanded for civil rights, civil rights like suffrage, civil rights like to talk about their rights and to aware the citizens about their rights as we can understand that most of the citizens were uneducated. So, to aware the citizens about their rights and to help in the struggle of freedom. As we know that a political struggle was organized in India just to get the independence. So, the main purpose of this movement was to help the struggle of freedom. So, students, now किताब पढ़ते हो तभी तो आपकी जय जयकार होगी तो बुक जय करे 36 में, सबसे पहले, बुक जय करे 31 में, तो बुक यानि की बू से बूंदी और कर से कांतिलाल, ठीक है, जय, जय से जय पुर और जय से ही जमनालाल बजाज और करे से हो जाएगा करपूर चंद पाटनी औ दिखे, सब में आगे आपको 19 तो लगा नहीं है, तो बुक जय करे 31 में, तो 31 के आगे 19 लगा दो, तो 1931 में, जय पुर और बुंदी दो परजामंडलों की स्थापना होई थी, जय पुर की स्थापना की थी, वो दो जनों ने की थी, तो जय पुर में जय से बनता है, जमना की स्थापना 1931 में होई है, लेकिन जय पुर परजामंडल की स्थापना सबसे पहले की गई थी, ठीक है, फिर अगला जो है, उसको भी पहले ट्रिक देख लेते हैं, ट्रिक सिर्फ इतनी सी है कि, मजा नहीं जब, सिर्व रद्दी करे, कव 34 में, मजा नहीं जब सिर्व रद्दी करे, चौपतिस में, तो मजा, पहला शब्द मजा में बन जाएगा म से मारवाड और जव से बन जाएगा जैनारायन व्यास, फिर नहीं ही में ह से बन जाएगा हाडोती, और न से नईनुराम शर्मा, और सिर्व से बनेगा सिरोही और तीनो प्रजामंडल 34 में, 1934 में स्थापन, उसके बाद में एक सिंपल सा है कि बैद बिका, चतिस में, यह तो एक ही था, तो बिकानेर की प्रजामंडल की स्थापना थी, वो कि थी मगाराम बैद ने, और कि थी 1936 में और बिकानेर प्रजामंडल था, यह थोड़े दो मामे के शहर में धोली ज्वाला ठीक है तो मामे में मे से बनेगा मेवाड और मा से बनेगा मानि केलाल वर्मा वहीं शहर में शहर से बनेगा शाहपुरा ठीक है और रह से बनेगा रमेश चंद्रवजा दौली में दौल से बनेगा दौलपुर और जौला परसाद इसके संस्थापक ठीक है ये पहला हो जाएगा उसके बाद में दौली जौला देखने गए न अब वहाँ आहा भाकरी पे चड़कर भाकरी पे चड़कर त्रिकाल देखा 38 में अब ये दोनों लाईने एक साथ याद रखनी आपको पहले तो हम गए तो थे मामे के शेयर में दोली जौला देखने और वहाँ आहा भाकरी पे चड़कर त्रिकाल देखा 38 में तो आहा में बन जाएगा अ से अलवर और ह से हरी नारायन फिर भाकरी भा से बन जाएगा आपके भरतपुर और कर से बन जाएगा करौली और त्रिकाल से बन जाएगा त्रिलोग चंदर और ये हुआ कब 1938 में तो ये चार लाइने याद करेंगे तो आपको एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा मतलब बारा प्रजाम अंडल जो है इन चार लाइनों में आपको याद हो जाएंगे बुक जय करें 31 में, तो ये 31 भी याद हो रखा है कि इन दोनों का स्थापना 1931 में होई थी मजा नहीं जब सिर्वर्दी करें 34 में, 1934 में स्थापना होई इन तीन प्रजाम अंडलों की बैद बिका 36 में, सिर्फ बिका निर प्रजाम अंडल था जिसकी स्थापना 36 में होई थी, मामे के शहर में धोली जवाला देखने गए और आहा बाकरी पे चड़के त्रिकाल देखा 38 में, तो इन पांच प्रजाम अंडलों की जो है स्थापना वो 1938 में होई थी, अब आगे की जो प्रजाम अंडल है उनकी ट्रिक देखते हैं, इसकी है कौन थी काकी, कौन थी काकी, 49 में, ठीक है, तो जैसे कौन है, तो को से कोटाव और न से नैनुराम, और काकी में की से किशनगड और का से कांतिलाल, और वो कब थे, 39 में, ठीक है, फिर है भंवरा कुशल 42 में, यह एक ही प्रजाम अंडल था, जो 42 में स्थापित हुआ था, बहुरा कुशल 42 में, तो कुशल गड प्रजाम अंडल, 42 में स्थापित हुआ था, और भौर, बहुर यारी सुबह कहते हैं, भौर डूब गई, सुबह ओने से पहले ही खतम हो गई, भौर डूब गई, 44 में, तो भौर में भोगिलाल पांडिया और डूसे डूंगरगर, डूंगरपूर प्रजामंडर, अब यह थोड़ा सा, एक स्थोरी की तरह आपको याद रखना होगा, देखो इस स्थोरी यह सुनाती हूँ, कि जो भूपेंद्र है, वो बासी रोटी लेके आया, लेकिन प्रताप को जो है, वो अमरत जैसी मीठी लगी, कब लगी, 45 में, तो यानि भूपेंद्र, बासी रोटी लाया, पर प्रताप को अमरत जैसी मीठी लगी, कब, 45 में, ठीक है, तो साल भी याद हो गया, अब भूपेंद्र नात, पूपेंद्र से, ये तो नाम ही है प्रॉपरली, बासी से बनता है बासवाडा, लाया पर प्रताप को, प्रताप से प्रतापगड, और अमरत से अमरतलाल, तो प्रतापगड की स्थापना की अमरतलाल ने, और जैसी से जैसलमेर, और मीठी से मीठालाल, जैसलमेर, प्रजा तो आपके कहीं भी गलती होने के चांसे नहीं रहेंगे अगर एक नमबर का कुछिन पूचा जाता है दो नमबर का यह हो सकता है कि आपको पांच नमबर के पूरी दे दी जाए कि राजस्थान के राजस्थान में स्थापित के प्रजामंडलों की सारी नी बनाई है यह अइड नाध哥 आख RussiansMost वर्ला में इक गहीं सेफित इस इस चैप्टर में आपके लिए विए यह me steel और जालावांगी आई जालावाड में होता है अब इसके बाद हम अध्योगी क्रामती जो एक छोटा सा ही चैप्टर है उस चैप्टर में बाकी सब कुछ जो है रिड्यूस कर दिया गया है सिर्फ अध्योगी क्रामती को रखा गया है वो हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में धन्यवाद